अपनी अपनी जीत के दावे कर रहे हैं, लेकिन बाईस के फील्ड का मार्शल कौन होगा, इसे Lucknow की जनता तेईस को तय करेगी।
Lucknow की नौ सीटों के चक्रव्यूह में कई दल और कई चेहरों की साख फंसी हुई है, जिसे उबारने का काम Lucknow की जनता को करना है। ऐसे में Lucknow की हर सीट का गुणा गणित समझते समझते जब पहुंचे उन गलियों में जहां से निकलेगी वोटों की धारा, तो क्या बन रही तस्वीर वो जानना जरूरी था।
सपा और बीजेपी की बड़ी कांटे की टक्कर चल रही है इस समय और चुनाव में मज़ा आ रहा है लोगों को देखने में भी, और प्रत्याशी भी अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश कर रहे हैं। अब जनता को डिसाइड करना है इसमें। देखिए, इस समय क्या है कि बेरोज़गारी बहुत है। आजकल के युवा जो हैं वो बेरोज़गार हैं, उनको नौकरी की सख्त ज़रूरत है, चाहे वो मिडिल क्लास फैमिली है, चाहे वो छोटे तबके के लोग हैं, चाहे वो बड़े तबके के लोग हैं। इस समय आय की सबको ज़रूरत है। कोरोना का क्योंकि इतना महामारी चल रहा था, उस वजह से लोगों को काफ़ी तकलीफ़ें हुई हैं।
Lucknow में जो है बहुत कांटे की टक्कर मुझे दिख रही है और इसमें जो है जनता थोड़ी सी जो है मतलब कंफ्यूज भी है कि किसको वोट देना है और और आदमी जो है सोच रहा है कि जो है ऐसी सरकार को वोट देना है जो कि हमारी बेरोज़गारी दूर कर सके और जो है लोगों की जो है सुविधाएं थोड़ी बढ़ सके और लोग जो है अपनी जो महंगाई, पेट्रोल के दाम बढ़ गए, इन सब चीज़ों के कारण आदमी जो है जनता त्रस्त बहुत ज़्यादा है। विकल्प में तो अपोजिट में जो है समाजवादी पार्टी दिख रही है, तो तो बीजेपी से जो लड़ाई जो है सम, सप, समाजवादी पार्टी है। तो अब देखते हैं किस दिन कैसे क्या होता है।
जहां एक तरफ Lucknow की जनता भाजपा और समाजवादी पार्टी में कांटे की टक्कर बता रही थी, तो वहीं दूसरी तरफ भाजपा को लेकर भी दावे किए जा रहे थे।
हवा जहाँ तक कहा जाए तो भाजपा की चल रही है, क्योंकि जनता देख रही है कि भाजपा ने कौन से बड़े बड़े काम किए हैं जनता के लिए। राशन की व्यवस्था की है और नारी को भयमुक्त किया है यहाँ पे, और भी जो भी काम पड़ते हैं कभी भी चौबीस घंटे में ज़रूरत पड़ती है तो भाजपा का सहयोग मिलता है यहाँ के नागरिकों को।
पब्लिक तो चारों तरफ से भारतीय जनता पार्टी के साथ ही नज़र आ रही है। आ, कारण तो बहुत सारे हैं। हमारी जितनी भी सारी प्रॉब्लम्स महिलाओं से रिलेटेड प्रॉब्लम होती थी वो दस नब्बे ने आज जिस तरीके से दूर करी है। मैं खुद भुक्तभोगी रही हूँ, बीच रास्ते में मेरे साथ दिक्कतें आई, मैंने दस नब्बे फ़ोन किया और पंद्रह मिनट में मेरे साथ पुलिस खड़ी थी। तो ये सब चीज़ें मैं देखती हूँ, मैंने महसूस किया स्वयं से। मेरी बेटी है, बाहर जाती है, कॉलेज जा रही है, मुझे कोई दिक्कत नहीं हो रही है। रात के दस बजे भी आ रही है तो उसने कभी शिकायत नहीं की कि मम्मा मुझे कोई प्रॉब्लम है।
ने हमारे मोहल्ले में एक एक बंदा मतलब कमल को ही वोट देना है, ये गा रहे हैं।
सियासी पंडितों के जहन में यही सवाल है कि राजधानी में खिलेगा कमल या दौड़ेगी साइकिल, क्योंकि टक्कर तो इन दलों के बीच ही है।
माहौल मेरे वो सपा है। सपा इसलिए है, हमारे वहाँ बहुत दिक्कत है सर। दिक्कत ये है हमारे वहाँ रात में हम लोग रात में टॉर्च लेके खेतों में मरते हैं किसानों, इसलिए हमारे वहाँ उधर दिक्कत है सर।
नहीं किया। हमारे जानवर जो है सर रात में दस मिनट चूक जाते हैं, पूरा खेत चर जाता है।
लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ भाजपा और सपा ही टक्कर में है, कांग्रेस को लेकर भी लोगों का मूड बनता नजर आ रहा है।
माहौल बढ़िया चल रहा है, कांग्रेस पार्टी का बढ़िया वजूद चल रहा है इस समय, हर जगह लहर चल रही है उनकी, कांग्रेस पार्टी जीत रही है।
कांग्रेस क्यों?
क्यों भाई साहब, आपको भी पता है, आपके घर में भी सिलेंडर आता है, कड़वा तेल आता है, हर एक चीज़ ऐसी आती है जो अब इतनी महंगी हो गई है जो पहले नहीं थी। बाकी पार्टियों ने क्या दिया? खाली जुगलेबाजी कर ली, बोल दिया कि नहीं ये कर दूंगा, ये फ्री कर दूंगा, वो कर दूंगा, ऐसा कर दूंगा। क्या किया? कुछ नहीं किया।
कांग्रेस पार्टी का माहौल चल रहा है इस समय।
क्यों?
बेरोजगारी इतनी है कि इस समय आप समझ लीजिए कि हर काम मुद्दा, जैसे सिलेंडर का हो गया या राशन पानी, सरसों का तेल देखिए सत्तर रुपये था, दो सौ तीस रुपये तक बिक रहा है। पेट्रोल को लेकर देख लीजिए, जो सत्तर रुपये था पेट्रोल, आज वो सौ रुपये तक पहुंच गया है।
आपने बेरोजगारी की बात की, आप तो व्यापारी हैं, व्यापारी की बात करें,
व्यापार भी बहुत एकदम ठप ही चल रहा है, किसी तरह हर व्यापारी आज परेशान है।
माहौल तो इस समय जो माहौल चल रहा है उस समय तो लग रहा है कि कांग्रेस की बढ़त है।
ऐसा क्यों लग रहा है?
ऐसा इसलिए लग रहा है कि भाजपा के रज्यूम में बहुत ज़्यादा मतलब लोगों को तकलीफ़ें हो रही हैं और सबसे बड़ी तकलीफ़ तो हो रही है कि जो स्कूलों में बच्चों की कोविड पीरियड में भी कोई फ़ीस नहीं माफ़ हुई है। गरीब से गरीब जो चाय के होटल वोटल थे या जो भी थे व्यापारी थे छोटे मोटे सब बंद हो गए, सबके घरों में राशन पानी दिक्कत हो गई। अब छोटा मोटा राशन पानी अगर बांट रहे हैं वो हैं तो उससे बेहतर है कि अगर वो छोटा रोज़गार दें लोगों को।
दो हज़ार बारह के बाद से लगातार उत्तर प्रदेश में सियासी वनवास झेल रही बसपा के लिए भी कहीं ना कहीं माहौल बनने लगा है।
यहाँ तो बसपा की ही लहर दिख रही है।
ऐसा क्यों?
ऐसा इसलिए कि बीजेपी की सरकार में कोई भी विकास नहीं हुआ है और बीएसपी की जब सरकार थी तो बहन मायावती जी ने जो गरीबों को आवास दिया, विकास करा, यही सब वजह है। बाकी तो Lucknow में बीएसपी की लहर दिख रही है।
नहीं नहीं, वो उन्होंने तो जो वादे किए थे वो तो सब जुमले में निकल गए। युवा बेरोजगार है, महंगाई महंगाई एकदम चरम सीमा पे है।
किसने?
योगी जी ने जो भी वादे किए थे उसमें फेल है। उन्होंने कहा था गड्ढे मुक्त की बात कही थी, आज देख लीजिए हर विधानसभा से आप चार बाग की दूरी तीन किलोमीटर की है, उसमें न जाने कितने गड्ढे हैं। जो पाँच साल में गड्ढे नहीं मुक्त कर पाए वो क्या देश को।
तो फिर आप किसके पास जाएंगे? कई विकल्प हैं, आपको तीन विकल्प हैं जो सबसे ज्यादा हैं बस।
हम जी जी मैं बीएसपी की ओर से जाऊंगा कि कि मायावती जी ने जितना काम Lucknow में किया है उतना किसी सरकार ने नहीं किया।
फिलहाल बाईस के रण में Lucknow सियासत का एपिसेंटर बन गया है, जब तेईस फरवरी को वोटिंग होगी और दस मार्च को खुलेंगे पत्ते कि Lucknow की जनता ने क्या सुनाया जनादेश।